Hi friends, welcome to my YouTube channel Chotu da Dhaba. तो आज Chotu da Dhaba में बनने वाले हैं कबाब, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने दो कटोरी के करीब चने की दाल ले ली है। इसे मैंने आधे घंटे के लिए पानी में सोक करने के लिए छोड़ दिया था और उसके बाद इसे अच्छी तरीके से धुल लिया है। और ये मैंने ली है एक कटोरी soya chunks. इसे हमें पानी में डालकर फूलने के लिए छोड़ना है। इसके बाद मैंने ले लिए हैं ये दो हरे मिर्च, एक अदरक का टुकड़ा, थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ और एक मीडियम साइज़ का प्याज। इसके बाद बारी आती है खड़े मसाले की। तो खड़े मसाले में मैंने ले लिए हैं दो लाल मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो तेज पत्ता, थोड़ी सी जावित्री, तीन इलायची, तीन लौंग और एक चम्मच के करीब जीरा ले लिया है। अब एक पैन में मैंने दो कप के करीब पानी ले लिया है। इसे हम हाई फ्लेम पे गर्म कर लेंगे। तो पानी जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे soya chunks. तो soya chunks डालने के बाद इसे हमें हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है ताकि जो soya chunks हैं वो साइज़ में डबल हो जाएं। और इसे तो आगे हम पकाएंगे ही, पर ऐसा करने से क्या होगा, पहले तो ये साइज़ में डबल हो जाएंगे और उसके बाद जब हम इसे पकाएंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएंगे। तो अब बारी आती है इन सारे चीज़ों को चॉप कर लेने की। तो सबसे पहले हम हरे मिर्च के ये डंठल हटा के अलग कर देंगे और हरे मिर्च को हम चॉप कर लेंगे। तो हमें हरे मिर्च को बहुत ज़्यादा महीन नहीं चॉप करना है। इसके बाद अदरक के टुकड़े को भी हम छोटे-छोटे हिस्सों में काट लेंगे। तो ये अदरक भी हो गई है। अब बारी आती है प्याज की। तो प्याज का सबसे पहले हम डंठल ये जो होता है इसे निकाल के अलग कर देंगे और प्याज को भी हम रफली चॉप कर लेंगे। तो प्याज तो हो चुका है। अब बारी है लहसुन की। तो लहसुन को आप चाहें तो रफली चॉप भी कर सकते हैं, वरना जिस तरीके से मैं कर रही हूँ आप ऐसे भी कर सकते हैं। तो ये अदरक, हरी मिर्च, लहसुन और प्याज हमने रफली चॉप कर लिया है। अब कुकर में मैंने एक बड़े चम्मच के करीब सरसों का तेल डाला है। तो हम पहले सरसों के तेल को हाई फ्लेम पे गर्म कर लेंगे और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम अपने गैस का फ्लेम लो कर देंगे। तो ये तेल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम सबसे पहले जीरा। तो जीरा डालने के बाद जितने भी खड़े मसाले हैं वो हम सारे इस तेल में डाल देंगे, पर इस टाइम हम लाल मिर्च को नहीं डालेंगे।
और इस लाल मिर्च को हम बाद में यूज़ करेंगे। तो इसे हमें तब तक पका लेना है जब तक जीरा थोड़ा सा चटक नहीं जाता है। इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे लहसुन और अदरक। तो दोनों चीज़ों को हमें तब तक पकाना है जब तक लहसुन और अदरक की जो एक रॉ स्मेल आती है वो ना निकल जाए। तो ये सब होने के बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी प्याज जो हमने रफली चॉप करके रखा था। तो इसमें मैंने डाल दिया है प्याज। इसके बाद इसमें डाल देंगे चॉप किया हुआ हरा मिर्च। तो हमें प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे हमें बस जब तक थोड़ा सा प्याज अपना कलर नहीं चेंज कर लेता है, यानी कि थोड़ा सा पिंकिश नहीं हो जाता है, इसे बस हमें तब तक ही पकाना है। अब इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च। इस तरीके से हम तोड़ के डाल देंगे। तो लाल मिर्च पहले हमने तेल में इसलिए नहीं डाला था क्योंकि तेल में डालते ही लाल मिर्च अपना कलर जो है वो बहुत जल्दी चेंज कर लेता है और बहुत ही जल्दी ये ब्राउन हो जाता है। पर इस टाइम इसमें प्याज और हरा मिर्च पड़ा है, तो जैसा कि इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर है, इसकी वजह से जो लाल मिर्च है वो अपना कलर तुरंत चेंज नहीं करेगा। तो बस इसे डाल के हमें दो मिनट के लिए पका लेना है। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है आधा चम्मच के करीब धनिया पाउडर और आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। इसे आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है और इसके बाद मैंने इसमें डाल दी है थोड़ी सी काली मिर्च। बस अब आपको क्या करना है, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। पर ध्यान रखिए आपको इस टाइम अपने गैस का फ्लेम लो ही रखना है, क्योंकि अगर आप अपना गैस का फ्लेम हाई कर देंगे तो जो मसाले आपने डाले हैं वो जल सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिए। तो मसाले डालने के बाद ये जो हमने सोक करके चने की दाल रखी थी उसे भी हम इसमें डाल देंगे। तो दाल तो मैंने इसमें डाल दी है। अब बारी आती है soya chunks की। तो आप देख सकते हैं ये पहले से साइज़ में डबल हो चुके हैं और इस टाइम जब हम डाल के कुकर में पकाएंगे तो ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। अब इसमें डाल रही हूँ नमक स्वाद अनुसार। बस इसके बाद आपको डाल के सारी चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और इस टाइम आपको अपने गैस का फ्लेम मीडियम रखना है
और इसे कॉन्टिन्यूसली चलाते हुए भून लेना है। तो सारी चीज़ें चलाने के बाद इसे हम मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे।
तो तीन मिनट पूरे होने के बाद इसे मैं वापस से चला दूँगी ताकि कोई भी मसाले जो हैं वो तली में नहीं चिपकें। तो चलाने के बाद मैं आपको दिखा देती हूँ कि मसाले अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो चुके हैं। तो अब बारी आती है इसमें पानी डालने की। तो मैंने एक बड़े गिलास के करीब मैंने पानी ऐड कर दिया है। आपको जितनी आपने दाल ली है उसी हिसाब से इसमें आपको पानी डालना है। ना तो आपको बहुत ज़्यादा पानी डालना है और ना ही आपको कम पानी डालना है। आपको इस हिसाब से पानी डालना है कि ताकि जो आपकी दाल है वो पूरी तरीके से पक जाए और पकने के बाद उसमें थोड़ा सा भी पानी ना रह जाए। तो बस अब मैंने कुकर का ढक्कन लगा दिया है और इसे हम तीन से चार सीटी आने तक पका लेंगे, वो भी लो फ्लेम पे। तो चार सीटी आने के बाद मैंने अपने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया था और कुकर का जैसे ही सारा प्रेशर निकल जाएगा, इसका ढक्कन हटा के चेक करेंगे कि दाल पकी है या नहीं। तो आप देख सकते हैं दाल बहुत अच्छी तरीके से पक गई है और दाल का गलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आप ये देखिए कि जैसे जैसे मैं इसे चम्मच से चला रही हूँ, ये अभी से ही ऐसा कीमे की तरह दिखने लगा है। उसके बाद इसे आप एक बाउल में निकाल लीजिए और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। तो इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही ठंडा हो जाएगा इसे हम ग्राइंड कर लेंगे।
तो मैंने एक ब्लेंडिंग जार ले लिया है और ये दाल हमारी ठंडी हो चुकी थी, तो इसे मैं जार में डालकर पीसेंगे और इसका हम कीमा रेडी कर लेंगे। तो इसका ढक्कन हम हटा के चेक करेंगे कि दाल पिस गई है या नहीं। तो आप देख सकते हैं दाल बहुत अच्छी तरीके से पिस गई है। तो ये मैंने सारी दाल का कीमा बना के रेडी कर लिया है। तो अब बारी आती है इसमें चॉप किया हुआ ढेर सारा हरा धनिया डालने की। तो ये हरा धनिया तो मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी ये ब्रेड क्रम्स। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आपका मन करे तो डालिए, अदरवाइज़ इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। पर आप ब्रेड क्रम्स डाल के अगर आप कबाब फ्राई करेंगे तो जो आपके कबाब हैं वो फटेंगे भी नहीं और टूटेंगे भी नहीं।
तो ये कीमा कबाब बनने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। तो अब चलते हैं हम नेक्स्ट स्टेप पे। इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एक प्लेट लेनी है, उसे अच्छी तरीके से ऑयल से ग्रीस कर लेना है ताकि जब आप इसमें कबाब डालें तो प्लेट में कबाब चिपके नहीं। ठीक उसी तरीके से आपको अपने हाथों को भी ऑयल से ग्रीस कर लेना है ताकि आप जब इसकी टिक्कियाँ बनाएं तो वो आपके हाथों में भी ना चिपकें। बस इसके बाद आपको थोड़ा सा कीमा लेना है और हथेली की मदद से गोल गोल करते हुए आपको इसका कबाब बना लेना है। तो हमारा ये एक कबाब तो रेडी हो चुका है। तो बस सेम उसी तरीके से हम दूसरा कबाब भी रेडी कर लेंगे। आपको थोड़ा सा कीमा लेना है और उसे रोल रोल करते हुए आपको एक कबाब रेडी कर लेना है। तो सारे कबाब हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे। तो ये कबाब बन के रेडी हैं फ्राई होने के लिए। तो आइए इन्हें फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक नॉन स्टिक तवा लिया है और इस पे मैंने थोड़ा सा तेल डालकर हम तवे को अच्छी तरीके से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। और आपको इस प्रोसेस में अपनी गैस का फ्लेम जो है वो लो से मीडियम के बीच में ही रखना है। बस अब इस पे हम डाल देंगे जो हमने कबाब बना के रखे हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता आप एक एक करके इस पे कबाब डाल दीजिए। डालने के बाद अब इसमें हम एक चम्मच के करीब तेल और डाल देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से क्रिस्प हो जाएं।
तो थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि कबाब जो हैं एक साइड से बहुत ही अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन फ्राई हो चुके हैं। तो आप स्पैचुला की मदद से इसे दूसरे साइड पलट दीजिए और दूसरे साइड से भी इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो इसे बहुत आहिस्ता से पलटिए, वरना ये इतने सॉफ्ट होते हैं कि पलटने के टाइम ही ये टूट सकते हैं। तो पलटने के बाद हम इसमें एक चम्मच और ऑयल डाल देंगे ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो जाए और ऑयल को आपको चारों तरफ स्प्रेड कर देना है।
जब ये दोनों तरफ से फ्राई हो जाएंगे तो मैं इसे एक बार और पलट के स्पैचुला की मदद से इसे प्रेस कर दूंगी ताकि ये थोड़े से फ्लैट हो जाएं। तो ये कबाब हमारे बन के रेडी हैं। तो ये थी हमारी कबाब की रेसिपी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.